भारत जोडो नया यात्रा लेकर राहुल गांधी पश्चिम बंगाल में दाकिल होते उससे ठीक एक दिन पहले ही ममता बैनर जी ने कॉंग्रेस से गडबंधन तोड़कर एकला चलो का ऐलान कर दिया बुदवार को ममता ने कहा कि टीमसी बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेगी उनका ये एक बैयान विपक्षी गडबंधन पर बम की तरह फोटा है ममता के इस एलान के साथी विपक्षी इंडिया गडबंधन की तस्वीर और सियासी तकदीर पर संकट के बादल गहरे हो गये उनके इस एक बैयान ने इंडिया गडबंधन के भविच पर सवालिया निशान लगा दिये हैं इस बैयान के बाद सियासी गलियारों में चर्चाय आम है कि क्या इंडिया गडबंधन तूट गया इसका माकूल जवाब जानने और समझने के लिए सियासी बैक्ग्राउंड जानना जरूरी है। हमला वर रहे थी। कॉंग्रिस और टीमसी के रिष्टे उस वक्त बिगड़ गए जब कॉंग्रिस नेता ने ममता बैनर्जी को अफसरवादी नीता बताया और इस बात पर जोर दिया कि उनकी पार्टी अपने दम पर चुनाव लड़ने में सक्षम है। इंडिया गडबंधन के सदस्य होने के नाते कॉंग्रिस ने बंगाल से निकलने वाली अपनी यात्रा का कारकरम उनसे साजा नहीं किया। हलाकि विपक जी गंडमंदर को टूट के कगार तक पहुंचाने वाले ममता बैनर जी के अदम ने बीजेपी को बैठे बिठाई कॉंग्रेस पर हमलावर होने का मौका दे दिया है। आपने ममता जी के ऑफिशल कमेंट आ गया आपने उस पर बताया मुझे। लेकिन लोग के अंदर अंतररोध है कि नहीं है। वाँ वाँ पंतियों को ममता जी कभी चाहती है क्या। देखो वड़ी बात समझो। इस पूरे अंतररोध का कारण क्या है। कॉंग्रेस का वजुद नहीं बचा। कॉंग्रेस के पास वोट नहीं बचा। एट वही है। पीम हमारा ही आदमी बनेगा। तो छेत्रीय दल इस हवार उठाते हैं और सही उठाते हैं। कि आपका मार्केट वैलू क्या है। आपका शेयर बजार क्या है। तो वह तो है नहीं। हलाकि इंडिया गडबंदन को लेकर अभी भी गुंजाईश बाकी है क्योंकि ममता बैनर्जी की नाराजगी रननीतिक भी हो सकती है। क्या है।